हेलो बच्चों, उम्मीद है आप काफी अच्छे होंगे और नीट की तैयारी भी अच्छे कर रहे होंगे। लेकिन जो एडवांसमेंट या अपडेशंस हो रहे हैं वो मैं जल्दी से आपको बता देता हूं, जिससे आपको क्लैरिटी हो जाए कि ये अपडेशन है और साथ में आपको प्रिपरेशन कैसी करनी है, किस तरफ फोकस करना है, क्योंकि ये जो न्यूज आने का सिलसिला है ये इस साल बहुत ज्यादा रहा है। भसड़ हुई, रिजल्ट आया, उस पर डाउट उठाए लोगों ने, बिल्कुल उठने वाले डाउट थे। फिर उसके समाधान के लिए एनटीए ने कुछ बोला कि कुछ नहीं हुआ, पेपर आउट। फिर उसमें भसड़ मली कि हाँ ऐसा कराते हैं वैसा कराते हैं, सुप्रीम कोर्ट में चला गया। सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद ये होने लगा कि इसका री एग्जामिनेशन कराया जाए। सारी बात सुन सुना के री एग्जामिनेशन नहीं हुआ, केवल 1600-1700 बच्चों का ही री एग्जामिनेशन हुआ, जिसको लेके बात उठ रही थी। बाकी बातें शांत हो गई, आई गई कि कोई ऐसा लीक होने वाला पेपर नहीं मिला है, सिस्टमेटिक एरर नहीं नजर आई तो पेपर नहीं हुआ। लेकिन उसके बावजूद क्या हुआ था कि वहां पर 7 पैनल की एक कमेटी बना दी गई थी जो ये रिव्यू करना चाहती थी कि भाई एनटीए जो काम कर रही है वो कितना प्रभावशाली है, जिससे कि जो डिजर्विंग कैंडिडेट है, यानी आप साल भर मेहनत कर रहे हैं तो उस मेहनत का रिजल्ट आप ले सकें, किसी और को अनड्यू एडवांटेज ना मिले कि पेपर लीक हो गया या कुछ और कहानी सेटिंग हो गई जिससे उसका बेड़ा पार हो जाए। तो ये कहानी को रोकने के लिए 7 मेंबर की कमेटी बनाई गई थी जो कि अपने एनटीए के जो कार्यशैली है और जिस तरह से एग्जाम कंडक्ट कराए जा रहे हैं उसको समझकर वो रिकमेंडेशन सुप्रीम कोर्ट को देने वाली है। और सुप्रीम कोर्ट फिर ये जज करेगा, गाइडलाइन देगा एनटीए को कि भाई इस तरीके से पेपर कराना है। तो ये दोनों बातें मैं आपके सामने रखूंगा जो आपके एग्जामिनेशन के ऊपर काफी इंपैक्ट डालते हैं। साथ ही आपकी जो तैयारी चल रही है उसमें कुछ बेसिक फंडामेंटल चीज है जो हमेशा आपको तैयारी के लिए साथ में रखनी चाहिए। बाकी ये न्यूज और अपडेशन तो आते रहेंगे। तो सबसे पहली बात, और हाँ मैं हूं Arvind सर जो आपके लिए नीट की फिजिक्स पढ़ाता हूं। NEET physics Arvind NEET के नाम से ये चैनल है जहां पर नीट की फिजिक्स आपको मिलेगी एकदम इजी भाषा में, आपका मन लगेगा फिजिक्स पढ़ने में और अच्छा एक्सेल कर पाएंगे। और फिजिक्स में अगर 140-50 नंबर आप ले आते हैं, जो लाना आसान भी है, बिल्कुल दिक्कत भरी बात नहीं है, तो आपका सिलेक्शन कौन रोक पाएगा। तो सबसे पहली बात मैं आपसे करता हूं कि आपको मालूम होगा कि एनटीए ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था जेईई मेंस के लिए 17 अक्टूबर 2024 को, और उन्होंने बताया था कि जो दो सेक्शंस थे, सेक्शन ए के बाद सेक्शन बी, उसमें जेईई मेंस में 10 क्वेश्चन में से 5 क्वेश्चन करने होते थे। अब क्योंकि जो पेंडेमिक है यानी कोविड, वो WHO के हिसाब से 5 मई 2023 को उन्होंने अनाउंसमेंट किया था कि कोविड खत्म हो चुका है वर्ल्ड वाइड, तो इसी के लिए टेम्परेरी मेजरमेंट किया था कि भाई 10 क्वेश्चन है सेक्शन बी में, 5 आप कर लेना। अब उन्होंने कहा कि अब ये ऑप्शन वाला चक्कर हट गया है, सेक्शन बी में 5 क्वेश्चन मिलेंगे और 5 के पांचों आपको करने रहेंगे। ये चेंज हुआ है एनटीए ने किया है जेई के लिए, और उसका बेस क्या है कि अब कोविड खत्म हो चुका है। तो यही चीज आप नीट में बिल्कुल लगभग पक्की मान के चलिए, क्योंकि कोविड तो नीट वालों के लिए भी खत्म हो चुका है। अब क्योंकि जेई वालों का जो पेपर है वो जनवरी में हो जाता है पहला, इसलिए ये नोटिफिकेशन थोड़ा जल्दी आ गया है और अपना पेपर तो होगा मई में, इसलिए हो सकता है नोटिफिकेशन एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद आपको मिले। अब यहां पर जो सेक्शन बी वाला नीट में रहता था कि 15 में से 10 क्वेश्चन आपको करने हैं, ये मान के चलिए कि सेक्शन बी, अगर सेक्शन बी होल्ड करता है तो, तो 10 क्वेश्चन आएंगे, दसों करने होंगे, वरना ऐसा भी हो सकता है कि सेक्शन बी हट ही जाए, क्योंकि कोई डिमार्केशन अलग टाइप का नहीं था, 45 क्वेश्चन आते थे, 45 करने रहते थे। तो ऐसा भी हो सकता है कि सेक्शन ए बी का जो चक्कर है वो हट ही जाए, 45 क्वेश्चन है, 45 आपको करने हैं। और एक दूसरा तब्दीली हो सकती है कि क्वेश्चंस जब बढ़ाए गए थे आपके लिए कि 15 में से 10 करने हैं, तो टाइम भी बढ़ गया था, 180 मिनट की जगह, 3 घंटे की जगह 200 मिनट, 3 घंटा 20 मिनट आपको दिया जाने लगा था रीडिंग टाइम के एवज में कि भाई ये टाइम है। अगर वो क्वेश्चंस कम कर दिए जाते हैं, मतलब ऑप्शन हट जाता है, 45 ही क्वेश्चन आपको मिलते हैं, तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि वापस 200 मिनट की जगह 180 मिनट का पेपर हो जाए, यानी 3 घंटे का ही पेपर हो। ये अगर होता है, जो कि होने के चांसेस 99.99% है, पक्का ही है, तो पेपर का स्टैंडर्ड थोड़ा एक स्टेप आगे बढ़ जाएगा, क्योंकि ऑप्शन अब खत्म हो जाएंगे और समय भी अब 3 घंटे का ही मिलेगा, जो कि 20 मिनट एक्स्ट्रा मिल रहे थे। तो एक तो ये एडवांसमेंट हो गया जो आपको मान लेना चाहिए कि 99.99% ऐसा होने वाला है, महीने खान के अंदर आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब दूसरी बात कर लेते हैं, जो 7 मेंबर्स की स्पेशल कमेटी बनाई थी सुप्रीम कोर्ट ने कि भैया आप एनटीए की कार्यशैली को एनालाइज करके हमें रिकमेंडेशन दो, जिसकी बेसिस पे हम गाइडलाइन देंगे एनटीए को कि जो डिजर्विंग कैंडिडेट है, मतलब जो सही तरीका है एग्जाम कंडक्ट कराने का, वो कराया जाए। जो काबिल लोग हैं, जो डिजर्विंग लोग हैं, उनको सीटें मिले और मेडिकल में अपना कैरियर बनाए, और जो डिजर्विंग नहीं है वो उस हिसाब से अपना काम करें। तो इसकी डेडलाइन थी 30 सितंबर। 30 सितंबर को एनटीए ने मांगा था कि भैया हमको 3 हफ्ते का वक्त और दिया जाए, अभी जो कमेटी है 7 मेंबर की वो फाइनल कुछ नहीं कर पाई है। तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने 3 हफ्ते का वक्त और दिया था और ये डेट आ गई थी 21 अक्टूबर। अब 21 अक्टूबर को भी क्या हुआ है, फर्दर इनका कहना है कि हाँ रिकमेंडेशन बन गई है, लेकिन हम देने के लिए अभी तैयार नहीं है क्योंकि उसमें कुछ चीजें चेंज करनी है। तो अब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट से वापस दो हफ्ते का वक्त और मांग लिया है। तो अगर मैं 21 अक्टूबर में दो हफ्ता मोटे तौर पे 14 दिन जोड़ दूं तो 4-5 तारीख के बाद, मतलब आप 4-5 अक्टूबर के आसपास हम ऐसी उम्मीद कर सकते हैं कि जो सेवन मेंबर्स की कमेटी है वो अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को सबमिट कर देगी, क्योंकि दो बार एक्सटेंशन तो ले चुकी है, तीन हफ्ते का दो हफ्ते का, अब फर्दर एक्सटेंशन लेने का कोई मतलब नहीं है। और ऊपर से ये बात भी एक ट्विटर एक पूछा था एनटीए से सवाल, तो उन्होंने कहा था रिकमेंडेशन हमारी लगभग फाइनल हो गई, हमें सुप्रीम कोर्ट को देनी है। तो ऐसा लगता है कि जो भी रिकमेंडेशंस फाइनल हुई है 4-5 अक्टूबर के आसपास वो सुप्रीम कोर्ट को दे दी जाएंगी और सुप्रीम कोर्ट उन रिकमेंडेशन के बेसिस पे एनटीए को गाइडलाइन इशू करेगा कि भैया अब जो फर्दर एग्जामिनेशन आपको कराना है वो इस तरीके से कराना है। जिसमें एक बात बहुत तगड़ी तरीके से उछल के पहले भी आई थी, अब भी आ रही है कि इसके चांसेस बन सकते हैं कि आपका जो नीट का एग्जामिनेशन है वो टू टायर फॉर्म में हो, मतलब एक प्रीलिम्स हो और फिर उसके बाद मेन हो, जैसे जेईई मेन और जेईई एडवांस होता है। तो इसके और ऊपर से कह रहे हैं जो चर्चा में है कि जो आपका नीट का पहला वाला एग्जाम होगा वो पेन पेपर मोड का ही होगा, क्योंकि उसमें बच्चे ज्यादा रहते हैं। इस बार उम्मीद की जा रही कि 25 लाख बच्चे अपीयर करेंगे, शायद उससे भी ज्यादा। तो वो एग्जामिनेशन वो करा लेंगे पेन पेपर मोड में, जैसा अब तक कराते आए हैं, और उसमें से जो सीटें निकालेंगे कि भाई 2 लाख बच्चे, 2.5 लाख बच्चे, 3 लाख बच्चे इसके लिए क्वालिफाई करते हैं अपना मेंस के लिए, उसका पेन एंड सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट उसका करा लिया जाएगा। इसके चांसेस बहुत ज्यादा लगते हैं, लेकिन ऑफिशियल कोई भी यहां रिकमेंडेशन अभी तक इस बात को लेकर नहीं आई है। तो ये आप तैयारी रखिए कि इस तरह के मॉडिफिकेशंस या चेंजेस होने वाले हैं एग्जामिनेशन में। कुछ तो पक्के हैं जो आपके सामने हैं और कुछ होने वाले हैं, चेंज होगा पक्का। अच्छा, दूसरी बात, बात ये समझी जाए कि ये प्रीलिम्स और ये मतलब, अ, पेन पेपर और कंप्यूटर बेस्ड क्या 2025 में लागू हो जाएगा? तो इसके चांसेस बहुत कम हैं, क्योंकि अभी तो रिकमेंडेशन सुप्रीम कोर्ट को मिली ही नहीं है। अभी वो मिलेंगी नवंबर में, 4-5 नवंबर के आसपास, फिर वो देगा एनटीए को। तो इतनी जल्दी एनटीए 2-3 महीने में ये सब करा ले, इसके चांसेस काफी कम हैं। तो मुझे ये लगता है कि 2025 में जैसे एग्जामिनेशन नीट का हो रहा था अब तक, वैसा ही होगा। हाँ, 2026 में जरूर चेंजेस हो जाएंगे। ये कहानी अब ये कि ठीक है, ये तो चेंजेस की बात है, लेकिन आपकी पढ़ाई या प्रिपरेशन तो एनसीईआरटी बेस्ड होती है और फिजिक्स में भी यही बहुत जरूरी है। फिजिक्स में भी जो आपके लिए तगड़े रिसोर्स रहते हैं जिसमें आप एक्सेल कर पाएं और 150 नंबर के आसपास आप गैदर कर लेंगे, सिक्योर कर लेंगे, तो सिलेक्शन काफी मजबूती से हो सकता है। तो उसके लिए बेस्ट रिसोर्स क्या रहता है नीट फिजिक्स के लिए कि आप एनसीईआरटी क्लास 11 12th के सारी एक्सरसाइज को लगा मारिए।
साथ में एनसीईआरटी क्लास 11 ट्वेल्थ के एग्जाम्पल लगा मारिए, सब ढूंढ ढूंढ के यहीं से निकलते हैं। एनसीईआरटी तो आप जानते ही हैं, इसको तो आप आंखों से किनारे कर ही नहीं सकते। और साथ में पिछले 10 साल के पीवाईक्यूज लगा मारिए नीट के, एक दो साल तीन साल के मत लगाइएगा क्योंकि काफी बदलाव रहा है, तो 10 साल के पीवाईक्यू पकड़िएगा। ये तीन चीजें तो नीट की प्रिपरेशन में, फिजिक्स की प्रिपरेशन में करनी ही पड़ेगी। इसके बाद आप प्रैक्टिस कीजिए, कुछ और लगाइए, बात की बात है, लेकिन ये तो बेस है, इसके बिना तो आप आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे। इसी बात को देखते हुए मैंने आपको सपोर्ट के लिए एक कोर्स यहां बनाया है, नीट संपूर्ण, जिसकी ये वीडियो कोर्स है, यानी वीडियो है इसके अंदर, जिसमें 10 साल के पीवाईक्यू के वीडियो मिलेंगे नीट के आपको, और साथ में एनसीईआरटी एक्सरसाइज के वीडियो पूरी क्लास 11th और 12th वीडियो फॉर्मेट में सुपर इजी एक्सप्लेनेशन के साथ, एकदम आप फिजिक्स समझ पाएं और कर पाएं। साथ में एनसीईआरटी एग्जांपल्स 11th और 12th दोनों के पूरी किताब के नई वाली जो एनसीईआरटी उसके अकॉर्डिंग आपको मिल जाएंगे। अगर बात की जाए तो टोटल इसमें वीडियोस बारह सौ चौवन है, 1254, इतने ही क्वेश्चंस हैं, इतने ही वीडियोस हैं। एक वीडियो का एक क्वेश्चन को वो सफाइस करता है। तो ये 1254 क्वेश्चंस की तैयारी यहीं से हो जाएगी। और टोटल पीवाईक्यू की संख्या आप देखें तो 634 है, यानी 634 वो क्वेश्चंस हैं जो नीट में पिछले 10 सालों में आ चुके हैं। तो ये सुपर पावरफुल कोर्स हो जाता है नीट संपूर्ण। नीट संपूर्ण आपके बेस को, बेस मतलब है बहुत सॉलिड बेस को नीट की तैयारी के लिए बिल्डअप कर देता है। तो जो बच्चे इसके लेना चाहते हैं वो Arvind Academy app को डाउनलोड कर लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। डाउनलोड करके इसके स्टोर सेक्शन में जाइएगा, वहां नीट संपूर्ण मिलेगा और ये कोर्स लेकर अपनी नीट की प्रिपरेशन बहुत अच्छे लेवल पे आप कर सकते हैं। Thank you very much, wish you all the best. और हाँ, Arvind NEET चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, फिजिक्स का top quality content super easy language में। Thank you, good luck to you, bye.